Bharatiya Janata Party ने एक बार फिर से चिराग पासवान को झटका दे दिया है। जी हां, चिराग पासवान जो खुद को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हनुमान कहते हैं, BJP ने उन्हें bihar की राजनीति में एक बार फिर से जबरदस्त झटका दे दिया है। दरअसल ऐसा लगता है चिराग पासवान की राजनीति को देखें और Bharatiya Janata Party की रणनीति को देखें तो Bharatiya Janata Party ने शायद मन बना लिया है कि वो लगातार चिराग पासवान को झटके देती रहेगी और चिराग पासवान ने भी शायद मन बना लिया है कि वो लगातार Bharatiya Janata Party का झटका झेलते ही रहेंगे। चिराग पासवान की पार्टी ने 2020 के bihar विधानसभा चुनाव में अपने दम पर चुनाव लड़ा था। चिराग पासवान ने Janata Dal United के उम्मीदवारों के खिलाफ अपने उम्मीदवार उतारे थे। हालांकि Bharatiya Janata Party के उम्मीदवारों के खिलाफ चिराग पासवान ने उम्मीदवार नहीं दिए थे। Bharatiya Janata Party के प्रति इतनी ज्यादा वफादारी दिखाने के बावजूद चिराग पासवान के साथ जो हो रहा है वो कहीं से भी कम से कम चिराग पासवान के लिए तो सही होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। अमरपुर विधानसभा क्षेत्र, जहां से चिराग पासवान की पार्टी ने 2020 के विधानसभा चुनाव में उम्मीदवार लड़ाया था डॉक्टर मृणाल शेखर को, चालीस हजार से ज्यादा वोट भी आए थे, तीसरा स्थान उनको हासिल हुआ था। और अब डॉक्टर मृणाल शेखर लोक जनशक्ति पार्टी यानी कि चिराग पासवान का दामन छोड़कर Bharatiya Janata Party में शामिल हो गए हैं। Bharatiya Janata Party में वो ऐसे पहले से भी हुआ करते थे, लेकिन एक बार फिर जब वो लोजपा के टिकट पर चुनाव लड़कर प्रत्याशी बन चुके थे, उसके बाद वो फिर से Bharatiya Janata Party में शामिल हो गए। हम आपको बता दें 2020 में अमरपुर विधानसभा चुनाव के नतीजे क्या थे, कौन सी पार्टी जीती थी, कौन दूसरे स्थान पर रही थी और मृणाल शेखर जो लोजपा के उम्मीदवार थे, चिराग पासवान के उम्मीदवार थे, उनकी क्या स्थिति थी। उसके पहले आपको यह जानकर बहुत हैरानी होगी कि जब डॉक्टर मृणाल शेखर लोजपा छोड़कर Bharatiya Janata Party में शामिल हो रहे थे तो उनको शामिल कराने के लिए bihar BJP का पूरा कुनबा मौजूद था। bihar BJP के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी मौजूद थे। bihar के पूर्व तीनों उप मुख्यमंत्री जो BJP के थे, सुशील कुमार मोदी, तारकिशोर प्रसाद, रेणु देवी, तीनों मौजूद थे। गिरिराज सिंह मौजूद थे, शहनवाज हुसैन मौजूद थे, मंगल पांडे मौजूद थे। अब इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि चिराग पासवान की पार्टी को तोड़कर BJP के खेमे में कितना उत्साह और कितनी खुशी थी कि पूरे bihar BJP के नेतृत्व को इकट्ठा कर लिया गया था कि आज चिराग पासवान की पार्टी के नेता शामिल हो रहे हैं। अब जब गठबंधन धर्म की हम बात करते हैं तब जबकि चिराग पासवान की संभावना जताई जा रही है कि उनकी पार्टी लोजपा रामविलास जल्द ही एनडीए का हिस्सा होगी, Bharatiya Janata Party के गठबंधन के साथ जाएगी। वैसे में चिराग पासवान के साथ ये जो रवैया है BJP का, वो राजनीतिक तौर पर आप इसे कितना सही कह सकते हैं और कितना गलत कह सकते हैं? क्या ये गठबंधन धर्म के विपरीत नहीं होता है? इसका जवाब हालांकि चिराग पासवान की पार्टी देगी, चिराग पासवान के प्रवक्ता देंगे। लेकिन आपको बता दें कि इसके पहले भी चिराग पासवान की ही पार्टी के उम्मीदवार थे रामेश्वर प्रसाद चौरसिया सासाराम विधानसभा क्षेत्र से, राजेंद्र सिंह लोजपा के उम्मीदवार थे दिनारा रोहतास जिले के विधानसभा से, और कई नेता जो Bharatiya Janata Party छोड़कर लोजपा में गए थे वो पुनः BJP में चले गए। क्या अब इसको चिराग पासवान के लिए झटका न माना जाए? क्या यह महागठबंधन धर्म के विपरीत नहीं है? और BJP संदेश क्या देना चाहती है? BJP संदेश यह देना चाहती है कि चिराग पासवान की पार्टी को तोड़ने में, मरोड़ने में वो कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी। चिराग पासवान खुद को जितना हनुमान कहना है वो कहते रहे। bihar और देश दुनिया की राजनीति से जुड़ी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।